जब मार्केट ने हाइट को टच किया तो उसके बात के टार्गेट किया इस पर हमने जो निफ्टी बैंक निफ्टी के हर टार्गेट को जो वीडियो जाते हैं उसमें हमने कहा था कि अब निफ्टी का जो पहला टार्गेट रहेगा वो 20,000 का रहेगा और बैंक निफ्टी का जन्दी अप्टे टार्गेट जो है वो अचीव कर लिए है इसके साथ ही जो लास्ट वीक का लास्ट प्राइडे का वीडियो था तब भी हमने कहा था कि अब आईटी फुड़ा कंसोलिडेट कर सकता है आपको बैंक निफ्टी परगान देना है बैंक निफ्टी ऊपर के डार सकरते हैं कि अब किस तरह से प्लांस करने चाहिए अलो फ्रेंड्स मैं जागरुती आप सभी आखिक करते हैं कि कि निफ्टी जो है वो क्या बिएव कर सकता है जैसे कि हम कहसरते हैं कि निफ्टी में 20,000 का यह एक साइक लोजीकल हर्डल है 20,000 का तो यहां से एक करेक्शन तो बनता ही है और वैसे थी निफ्टी ने जो है यह रबोट 300 पॉइंट के आसफा सरेक्शन और रेडी दे लिया है और यह जो है आईटी के वज़े से दिया है जैसे कि आप देख सकते हैं कि इनफोसेस के रेजल्ट्स इनफोसेस के रेजल्ट्स के बेसिस पर हमने जो है हमारे जो कोर्स पर जिन्होंने लिये हैं उन स्टूडेंट्स को हमने एक स्ट्राटेजी सिखाई थी और उस स्ट्रा पर देख सबस्क्राइब काफी अच्छे से यह स्ट्राटेजी उनके समझ में आ रही है और पर रहे हमारी इन्हीं कोशिच रहती है उनको स्ट्राटेजि जो है या मार्केट जो है वो अच्छे से समझ में आए ताकि वो अपने डिसिजन्स कुद ले पाई जिसके साथ ही जैसे हमने कहा कि अब निफ्टी जो है वो के साइकलोजिकल हर्डन पर है तो यहां से एक कर्रेक्शन वैसे भी बनता नहीं और मार्केट में नीचे का डाउट साइट दे दिया है तो हम पहले रेजिस्टन्स की बात करेंगे कि अब मंडे की लिए जो रेजिस्टन्स हमारा रहेगा जो पहला रेजिस्टन्स 2950 लेकिन हमें जो हाँसएड में ज्यादा नेक्स्ट विए में हमें यहोमें पältती दूलने है कि मार्केट अगर वापिस रेजिस्टन्स के पास आता है तो हम जो है डल्सड के लिए ज़्यादा चांसेड भूलेंगे ज्यादा अपरॉचुनयटीज हम सेलिंग के लिए यह दूलिंग हमारा पहला जो सपोर्ट है इंट्राडे के लिए वो 19,690 का रहेगा दूसरा हमारा जो सपोर्ट रहेगा वो 19,560 का रहेगा तो जैसे कि मैंने कहा कि निफ्टी जो है उसमें स्ट्रेंग थोड़ा कम था इस वीक में नेक्स्ट वीक में हमें मंडे ओपनीं के आसपस समझ में आ जाएगा कि निफ्टी में स्ट्रेंग जादा है तो उसी हिसाफ से हम हमारे ट्रेडिंग प्लांस करते रहेंगे तेलिग्राम में अबर आप लोग ह अब सेलिंग के लिए अपोशनेटी जून दी हैं जग तक 20,000 को क्रॉस करके एक कैंडल क्लोज नहीं कर देता एक क्लोजिंग हमें नहीं मिल जाती तक अब हम बाग करेंगे बैंक निफ्टी की बैंक हमने जैसे देल खाल की करेक्शन एक्सपेप्टिव था आज प्राइड जो रेजिस्टेंस बैंक में ठीका है वो 46,260 का रहेगा और दूसरा जो रेजिस्टेंस है वो 46,370 का रहेगा जब तक 46,370 क्रॉस करके सस्टेन नहीं करता तर तरहां फ्रेश बाइड के लिए नहीं जाने फ्रेश भाई हम नहीं करेंगे 46,370 के ऊपर जब तर क्लोजिंग नहीं दे देती कोई कैंडल या सस्टेन करने नहीं लगता तब तो अगर यहां पर प्रॉस करता है तो डेफिनेटली इसके लिए इंग बार से रहें ट्राय कर सकता है लेकिन अगर हम डाउन साइड की बार प 50 यह पहला सपोर्ट है अगर इसे ब्रेक करता है तो 45,900 यह इसका पहला टार्गेट हो सकता है और इसे भी अगर प्रॉस कर जाता है तो 45,810 एंड सो ओन 45,600 वगरे तर बाइंक निप्टी जो है वो आस रहें जब तक या तो हम 46,370 के ऊपर बाइंक के लिए जाएंगे बा हम 45,500 के लिए पॉचरिटी जो लेगे तो यह हमारे ट्रेडिंग प्लांस रने चाहिए नेक्स्ट वीक के लिए वैसे ही हम हम फिन निफ्टी के भी बाग कर लेते हैं कि फिन निफ्टी क्या बिहेव कर सकता है तो फिन निफ्टी की बाग करने से पहले अगर आप में अभी वो है 20,625 यह जो रेजिस्टेंस है जब तक इसे क्रॉस नहीं करता सस्टेंट नहीं करता हम फ्रेश पाइंग के लिए फिन निफ्टी में भी नहीं जाएंगे पहला सपोर्ट हमारे लिए 20,390 का रहेगा दूसरा सपोर्ट हमारे लिए 20,160 का रहेगा और 19,950 यह जो है सब्सक्राइब करें यह जो हम एक्पेक्ट कर रहे है कि इस हिसाथ से लेते है तो यह सपोर्ट लेती लेते फिन निफ्टी जो है वो नीचे आ सकता है तो हमें ध्यान रखना है कि साथ ही अगर आप तक टेलिग्राम चैनल को जॉइन नहीं किया है तो वीडियो की नीचे जो डिस्क्रिप्शन वॉप्स में लेंक दी गई है आप वहां पर जातर डिरेक्टी टेलिग्राम जैनल जॉइन कर सकते हैं तो डिस्क्रिप्शन वॉक्स में जो लिंक दीगे है उसमें से खोई भी एक अकाउंट आप उपन कर लीजिए इंग दो तिन ट्रेंड कर बाद में हमें स्क्रिंशॉट वॉटसर्ट पर देजिए हम आपको हमारे प्रेनियम ग्रोट में आड कर लेंगे और इसके साथ ही अगर आप मार्केट की लर्नी करना चाहते हैं और उसको कैसे डिपलॉय करना है यह भी सिखाया जाएगा तो आप अगर यह पोर्स करना चाह बोक्स में दी गई है तो दोस्तों आपको यह आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताए इस वीडियो को जादा से जादा लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें टाकि और वीडियो के लिए मुझे वोटिमेशन लिए